हाय फ्रेंड्स, बेस्ट बिजनेस nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं कि गर्मी के मौसम में अगर मुर्गी को हम अंडों के ऊपर बिठाते हैं तो चिक्स क्यों कम निकलते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसी विषय पे आपको विस्तार से जानकारी दी जाएगी कि आपको क्या करना है और क्या नहीं। हैचिंग रिजल्ट कम आने का दोस्तों पांच मुख्य कारण होते हैं, वो कारण मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ और उसके समाधान भी बताने वाला हूँ। इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखना और अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करना और बाजू में दिया हुआ बेल आइकॉन भी दबा देना ताकि आने वाले सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला और मुख्य कारण होता है दोस्तों अंडों की क्वालिटी। जी हाँ दोस्तों, गर्मियों के मौसम में अंडों की क्वालिटी हैचिंग के लिए सही नहीं होती है। इस कारण से भी दोस्तों आपका रिजल्ट बहुत सारा कम आता है। हैचिंग क्वालिटी सुधारने के लिए क्या करना चाहिए, इसकी स्पेशल वीडियो आने वाली है, वो वीडियो आप देख लीजिएगा। अभी फ़िलहाल दूसरा मुख्य कारण मैं बता दूं कि आप लोग मुर्गी को अंडों के ऊपर कहीं पे भी बिठा देते हो। जी हाँ दोस्तों, ये भी सबसे बड़ा मेन कारण होता है गर्मियों के दिनों में। आप अपने मुर्गी को उस जगह बिठाइए जहाँ पे पूरी तरह से उसे ठंडक मिल सके। जी हाँ दोस्तों, ज़्यादा टेम्परेचर अगर मिलता है तो हैचिंग रिजल्ट में भी फ़र्क गिरता है दोस्तों। जी हाँ, क्योंकि जहाँ पे गर्मी वाली जगह अगर आप मुर्गी बिठाओगे तो मुर्गी हैच करते समय अंडों को ज़्यादा टेम्परेचर देगी। जी हाँ दोस्तों, हैच करते समय उसको ज़्यादा टेम्परेचर मिलेगा। साथ ही जहाँ पे आपने मुर्गी को बिठाया वहाँ का माहौल अगर पूरी तरह से दोपहर में गर्म हो रहा है तो टेम्परेचर तो नॉर्मली अड़तीस के ऊपर रहेगा, यानी अड़तीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर तो सीधा सीधा अंडों को वैसे ही मिल रहा है। उसके बाद मुर्गी उस अंडों पे बैठी है, मुर्गी खुद के शरीर का भी टेम्परेचर अंडों को दे रही है, इस वजह से भी अंडों को टेम्परेचर ज़्यादा हो जाएगा। उस कारण भी आपका चूजा अंडे के अंदर मरने का, अनफर्टिलाइज egg निकलने का प्रतिशत बढ़ जाता है। इसीलिए आप उसे ऐसी जगह पे अंडों पे बिठाइए जहाँ पे ठंडी हवा वगैरह चलती हो, वहाँ का टेम्परेचर ज़्यादा ना बढ़े। तीसरी बात एक और बता दूँ दोस्तों, आप मुर्गियों को जैसे ठंडी के मौसम में, बारिश के मौसम में जैसे अंडों पर बिठाते हो, उस तरह से आप गर्मियों के मौसम में अंडों पर मुर्गी नहीं बिठा सकते। क्या बाकी मौसम में आप कोई भी कटोरी ले ली, टोपली ले ली, कोई बॉक्स ले लिया, गट्ठे का बॉक्स ले लिया, या फिर मुर्गी ने जहाँ अंडे दिए वहाँ आप उसे बैठन देते हो, तो ऐसा गर्मियों के दिनों में नहीं चलता है दोस्तों। गर्मियों के दिनों में अगर आपको अंडों के ऊपर मुर्गी बिठाना है तो आपको मुर्गी को हवादार जगह में रखना पड़ेगा। कोई भी लकड़ी वगैरह की जो टोपली आती है, ज़्यादा थोड़े थोड़े बड़े छेद वाली, जिसमें आपको कम घास डालना है, ज़्यादा घास नहीं डालना है। हो सके तो ज़मीन से एक दो फीट की ऊंचाई पे उसे टांगना है, ज़्यादा ऊंचाई पे नहीं। ज़्यादा ऊंचाई पे टांगोगे तो ऊपर की गर्मी उसे महसूस होगी। एक दो फीट ज़मीन लेवल से, ताकि टोपली के नीचे से भी हवा का बहाव अच्छी तरह से रहे, वेंटिलेशन सही बना रहे ताकि अंडों को नीचे से भी पूरी तरह से गर्मी ना मिल पाए। नेचुरल गर्म तो उसे मुर्गी ही कर देगी। और मुर्गी को आपको ढकना नहीं है, किसी भी चीज़ से मुर्गी को ढकना नहीं है। यानी मुर्गी अगर आप पूरी तरह से कोई कटोरी के नीचे या पैक कर देते हो दोस्तों, तो मुर्गी गर्मी से परेशान होती है। जी हाँ, गर्मी से परेशान होने के बाद में वो खुद उसके बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाएगा तो वो ज़्यादा टेम्परेचर अंडों को देगी। साथ ही उसका ध्यान हैचिंग पर से हट के बॉडी को ठंडा रखने के पीछे चले जाएगा। इसीलिए आपको मुर्गी को पूरी तरह से पैक नहीं करना है, उसे चारों तरफ से ठंडक मिलनी चाहिए। हो सके तो जो आपके रूम में दोपहर के समय कूलर वगैरह यूज़ करते हो, ऐसे रूम में अगर मुर्गी की व्यवस्था कर देते हो तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि रात को तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन दोपहर के समय में मुर्गी को अगर ज़्यादा गर्मी हो गई तो वो हैचिंग की तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं देगी और इसी समय आपके अंडे अनफर्टिलाइज होने का डर ज़्यादा हो जाता है। इसीलिए दोस्तों जहाँ तक हो सके दोपहर में आपको उसके तरफ ध्यान देना ही है। हो सके तो मुर्गी को 24 घंटा पानी मिले ऐसी व्यवस्था कीजिए। हो सके तो जो कटोरी के बाजू आपने उसे बिठाया है, यानी जहाँ पे उस पर बिठाया है वही आप एक छोटी सी कटोरी टांग दीजिए पानी की, या कोई दूसरी व्यवस्था कर दीजिए ताकि मुर्गी बैठे बैठे पानी के दो घूंट पी सके। जितना वो पानी पिएगी उतना दोस्तों उसे गर्मी से रिलीफ मिलेगा और जितना उसे रिलीफ मिलेगा उतना ध्यान वो हैचिंग की तरफ लगाएगी। अब मैं आपको तीसरी और महत्वपूर्ण जानकारी दे दूं कि आप जो भी अंडे मुर्गी के नीचे रख रहे हो वो अंडे तीन से चार दिन पुराने ही होने चाहिए। जी हाँ दोस्तों, जितने आप ताज़े अंडे लोगे उतना आपका रिजल्ट बढ़िया आएगा। ज़्यादा पुराने दस दिन, बारह दिन, पंद्रह दिन, आठ दिन वाले अंडे अगर आप रखोगे तो उसमें आपका हैचिंग रिजल्ट मान के चलो कि कम आना ही है। उसका सबसे बड़ा कारण दोस्तों क्या है, नेचुरल टेम्परेचर दोपहर के समय में अड़तीस के आसपास होता है। इस कारण जैसे ही मुर्गी अंडा देती है वहाँ से तीन या चार दिन के बाद अंडों की ग्रोथ अपने आप शुरू हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, अंडे हैच होना अपने आप शुरू हो जाते हैं। फिर ऐसे समय में क्या होता है, वो अंडों की ग्रोथ तो स्टार्ट हो जाती है, बट दिन में उनको पूरी तरह से टेम्परेचर मिलता है और रात को टेम्परेचर नहीं मिलता। इस कारण अंडा डिस्टर्ब होता है और ऐसे सिचुएशन में अंडा अनफर्टिलाइज होने का डर हो जाता है। आपके शुरू के पाँच छः दिन में ही अंडे अनफर्टिलाइज होने का प्रतिशत बढ़ जाता है। करके हो सके तो तीन चार दिन के ताज़े अंडे ही मुर्गी के नीचे रखें, आपका रिजल्ट अच्छा आएगा। पांचवा कारण भी मैं आपको बता दूं दोस्तों, क्या होता है, गर्मियों के दिनों में अंडे बड़े नाजुक होते हैं। नाजुक इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि क्या होता है, अपन उनको ज़ोरों से हिला नहीं सकते, ज़ोरों से इधर उधर ढकेल नहीं सकते। ऐसे समय में गर्मी के कारण जो अंदर की योग होती है, अंडे के अंदर की योग, वो डिस्ट्रॉय यानी पिघलने का डर होता है। जो अंडे के अंदर की योक ज़्यादा धक्के से या हिलाने से टूट जाएगी, उसमें से चूज़ा नहीं निकलना है। और ऐसे अंडे अगर आप कितने भी रखते हो तो उसमें आपका रिज़ल्ट डेफिनेटली कम आने वाला है। इसीलिए आप ध्यान दीजिएगा कि अगर अंडों को आप कहीं से उठा रहे हो या फिर कहीं रख रहे हो या बाजू में सरका रहे हो तो धीरे धीरे शांति से उनको हैंडल करना। अगर ज़्यादा ज़ोरों से हिलाओगे तो आपका 10 से 15 परसेंट अंडा अनफर्टिलाइज हो सकता है योक टूटने के कारण। एक महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको और देना चाहता हूँ। हो सकता है जिस मुर्गी को आप अंडों के ऊपर बिठा रहे हो उस मुर्गी ने इसके पहले भी हैचिंग रिजल्ट अच्छा दिया हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर भी गर्मियों के दिनों में पिछले बार आपने जितने अंडे रखे थे उतने अंडे हम उस मुर्गी के नीचे नहीं रख सकते। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि क्या होता है, मुर्गी की साइज़ पे डिपेंड करता है वो कितनी मोटी है, कितनी बड़ी है, कि उसके नीचे अंडे आसानी से कितने आ सकते। जी हाँ दोस्तों, अगर आप एक मुर्गी के नीचे अगर 20-22 अंडे रख दोगे और वो उन सभी अंडों को अगर अपने पंख के नीचे नहीं ले पाएगी तो ऐसे समय में मुर्गी क्या करती है कि जो बीच वाला अंडा होता है उसे थोड़ी देर गर्मी देती है, उसके बाद उसे थोड़ा साइड में ढकल देती है और जो बाहर अंडा होता है उसे बीच में एक दूसरे के ऊपर से ऐसा ढकल ढकल के बीच में लेती है। ऐसे ही इसमें भी दोस्तों अंडे के अंदर की योक डिस्ट्रॉय हो सकती है और अंडा अनफर्टिलाइज हो सकता है। इसीलिए जितना कम अंडे आप मुर्गी के नीचे रख सकते हो उतने रखिए। हो सके तो चार पाँच दिन के बाद उसकी कैंडलिंग कीजिए। कैंडलिंग में जो अंडे आपको सही दिख रहे हैं वही अंडे मुर्गी के नीचे रखना, बाकी के निकाल के फेंक देना। अगर इन सभी चीज़ों के ऊपर आप अच्छी तरह से ध्यान दोगे और आप मुर्गियों को पूरे हैचिंग के दिन तक सही टेम्परेचर दोगे तो आपका जो रिज़ल्ट है वो हंड्रेड परसेंट तो आना नहीं है, बट आपका रिज़ल्ट जितना आना था उससे कई गुना बढ़ चुका होगा। मान लो बीस परसेंट की जगह चालीस हो जाएगा, चालीस की जगह साठ हो जाएगा, साठ की जगह अस्सी परसेंट हो जाएगा। आप इस तरह से भी अपनी मुर्गी को अंडे के ऊपर बिठा सकते हो। लेकिन ध्यान दीजिएगा कि हो सके तो घर के ही अंडे यूज़ करना, बाहर से लाए अंडे की किसी तरह की कोई गारंटी नहीं होती है कि वो अंडे कैसे हैं, क्या है। नहीं, बहुत सारे लोग कमेंट में पूछते हैं कि भैया मैं बाहर से अंडे ले सकता हूँ क्या। मैं तो बोलता हूँ लोकल में अगर अंडा मिलता है तो ही ले। अंडा अगर धूप के समय में 10 kilometre, 20 kilometre, 5 kilometre, 100 kilometre transport होके अगर अंडा आपके पास पहुंच रहा है तो उसमें एक अस्सी परसेंट अंडा अनफर्टिलाइज ही निकलेगा। जी हाँ दोस्तों, 80 परसेंट अंडा बाहर का अनफर्टिलाइज निकलने के चांस होते हैं गर्मी के दिनों में। करके दोस्तों अंडा लोकल का यूज़ करें या फिर हो सके तो घर का यूज़ करें।
सबसे बड़ी और शॉर्टकट में बात बता दूं, बाकी अगर आपसे कुछ नहीं भी हुआ तो जहाँ पे भी आपने अंडों के ऊपर मुर्गी बिठाई हुई है वो रूम का टेम्परेचर ज़्यादा नहीं बढ़ना चाहिए। इसके लिए आप कोई भी टेबल फ़ैन वगैरह का यूज़ कर सकते हो और मुर्गी को ऊपर से ढकना नहीं है ताकि उसे गर्मी ना हो, और पानी पीने के लिए रखना ही है। बस इतनी तीन चीज़ों पे भी आप अगर ध्यान दोगे, टेबल फ़ैन, पीने का पानी और मुर्गी को पूरी तरह से कवर नहीं करना है, ये तीन चीज़ों पे भी अगर आप ध्यान दोगे तो आपका रिज़ल्ट मैं हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूँ प्लस हो जाएगा। कितना बढ़ेगा ये तो नहीं बोल सकता, लेकिन प्लस ज़रूर होगा। आने वाली अगली वीडियो में इनक्यूबेटर में रिज़ल्ट क्यों कम आता है इसके भी मैं कारण और समाधान बताऊंगा, इसीलिए आप हमारी वो वीडियो भी ज़रूर देखना। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर कीजिएगा। आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में।